हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK देखो by DK में आप सभी का स्वागत है। आज आपको हम UDISE PLUS में एक और जानकारी देने जा रहे हैं जो हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इम्पोर्टेंट है। जैसे कि हमने इससे पहले वीडियो में बताया था आपको कि हम UDISE PLUS में STUDENT DATA FEED करते हैं तो हमारे सामने कुछ समस्याएँ आती हैं, जैसे कि आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ कुछ और है और हमारे रिकॉर्ड में कुछ और है। तो जिस बच्चे की date of birth Aadhaar card में और हमारे रिकॉर्ड में दोनों जगह एक ही है, सेम ही है, तो हम उस बच्चे का STUDENT DATA UDISE PLUS में फीड कर सकते हैं, अन्यथा हम फीड नहीं कर सकते हैं। तो आज हम सिखाने जा रहे हैं आपको कि STUDENT DATA FEED करने के बाद या STUDENT DATA FEED करने से पहले आपको एक काम और करना होता है और उसे हम कहते हैं SECTION MANAGEMENT। तो आज आपको हम सिखाएँगे इस छोटी सी वीडियो में कि SECTION MANAGEMENT कैसे करते हैं UDISE PLUS में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलते मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। ये गूगल को ढूंढ लेते हैं, ये मिल गया गूगल। यहाँ सर्च करेंगे UDISE PLUS, वो पहले लिखा जाता है जब बार बार सर्च करते हैं हम। यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करने के बाद आप नीचे पहुँच जाएँगे। देखिए यहाँ पहुँचेंगे हम, यहाँ हमें मिल जाएगा स्टूडेंट मॉड्यूल। इसको हम स्टूडेंट मॉड्यूल कहते हैं जब हम STUDENT DATA FEED करते हैं UDISE PLUS में। इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ आ जाएँगे, देखो यहाँ लिखा है लॉगिन। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यहाँ भर देंगे अपना आप डाइस कोड, स्कूल का डाइस कोड भरेंगे आप जीरो सहित, जीरो का आप नहीं छोड़ेंगे। ये हम अपना डाइस कोड भर रहे हैं स्कूल का, ये भर दिया हमने। यहाँ डालेंगे हम अपना स्कूल का UDISE PLUS का पासवर्ड, वो पासवर्ड भी हम डाल रहे हैं। और फिर हमें डालना पड़ेगा कैप्चा। ये देखो यहाँ लिखा हुआ है, ये कैप्चा यहाँ डालना पड़ेगा, जो साइड में लिखा हुआ है रेड कलर में, इसको हम डालेंगे यहाँ, जैसे भी लिखा हुआ है ऐसे ही डालेंगे। इसमें कुछ अंक स्मॉल होते हैं, कुछ कैपिटल होते हैं, कुछ डिजिट होते हैं। सेम डालेंगे, गलती नहीं करेंगे। ये कर दिया हमने, यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ पहुँच जाते हैं हम इस पेज पर। लॉगिन करने के बाद इस पेज पर हम पहुँच जाते हैं। यहाँ स्कूल का पूरा विवरण लिखा हुआ है, यहाँ देख लें आप, पूरा नाम है, टाइप है, क्लास कौन कौन सी आपके स्कूल में चल रही है, अपर प्राइमरी स्कूल जो भी होगा आपका, डिपार्टमेंटल ऑफ एजुकेशन, स्कूल का नाम, list of student, school profile. तो हम यहाँ जाएँगे स्कूल प्रोफाइल पर। अगर बच्चे को ऐड करना होता तो यहाँ जाते हैं, ऐड स्टूडेंट करना तो यहाँ जाएँगे, व्यू और मैनेज करना तो यहाँ जाएँगे। हमें, हमें स्कूल प्रोफाइल में जाना है, तो यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आप देखते हैं कि आपके सामने खुल कर आता है SECTION MANAGEMENT। देखो यहाँ लिखा हुआ है SECTION MANAGEMENT, तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आप नीचे आ जाएंगे। यहाँ देखिए SECTION MANAGEMENT में अगर मैं इस फ़ोन कर लेता हूँ डेस्कटॉप साइट पर तो थोड़ा स्पष्ट दिखाई देगा। देखो यहाँ, ये देखिए यहाँ, यहाँ लिखा क्लास सेलेक्ट क्लास, जितनी भी क्लास आपके स्कूल में होंगी सारी खुलकर यहाँ आ जाएंगी। आप क्लास को सेलेक्ट करते रहेंगे। फिर यहाँ दिया MEDIUM OF INSTRUCTIONS, यानी आपके स्कूल में किस माध्यम से पढ़ाई होती है, तो यहाँ हिंदी कर देंगे और यहाँ ऐड सेक्शन पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो सेक्शन हमारा ऐड हो गया है। ठीक है, फिर आप यहाँ चुन लेंगे सेवेंथ क्लास और यहाँ MEDIUM चुन लेंगे हिंदी और यहाँ ऐड सेक्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये भी ऐड हो जाएगा। ठीक है, फिर देखेंगे यहाँ क्लास एट्थ, एट्थ को चुन लेंगे आप, फिर यहाँ MEDIUM चुन लेंगे हिंदी, आप इसको भी ऐड कर देंगे। ठीक है, ये सारे ऐड करने के बाद देखो यहाँ लिस्ट खुलकर यहाँ आ जाएगी आपकी। ये देखो यहाँ सेक्शन आपके चुन लिए गए हैं। क्लास हमारी एक्सपेंड ऑल सेक्शन का सेक्शन ऐड करने के बाद अगर हम चाहते हैं सेक्शन को एक्सपेंड करना, एक्सपेंड ऑल सेक्शन, तो आप इस पे सेक्शन पे क्लिक करेंगे ऐसे यहाँ, तो यहाँ देखिए जितने सेक्शन है सब बन खुल कर आ जाएंगे। ठीक है, जब आप सात पे करेंगे तो देखो एक ही सेक्शन है, ये खुल कर आ जाएगा। आठ पर करेंगे तो उसका भी सेक्शन खुल कर आ जाएगा। ठीक है, अब हम चलते हैं स्कूल डैशबोर्ड के पास। अब आप देखें यहाँ क्लास के सब खुलकर आ गए हैं। देखो यहाँ गलती से मेरे पे छठी क्लास में दो सेक्शन चुने गए, क्योंकि कुछ स्कूलों में जो है हमारे प्राइवेट स्कूल हैं या फिर हमारे एडेड स्कूल हैं, वहाँ दो दो सेक्शन भी चुन सकते हैं आप। ये मैंने इसलिए दिखाया आपको, आप छठी में ए और बी सेक्शन भी चुन सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ टोटल संख्या आएगी जब आप इसमें ऐड करेंगे, जब भी ऐड ऐड करेंगे स्टूडेंट्स को प्रत्येक के सामने कक्षा सामने जितने भी आपने गर्ल्स ऐड किए हैं, बॉयज़ ऐड किए हैं, वो सब यहाँ लिखे आ जाएंगे। जब भी आपको ऐड करना हो, देखो यहाँ लिखा हुआ है क्लास के सामने ऐड स्टूडेंट, उसी क्लास के सामने आपको ऐड स्टूडेंट पर क्लिक करना पड़ेगा और बच्चे को आपको ऐड करना पड़ेगा। ऐसे ही छठी के सामने लिखा हुआ है ऐड स्टूडेंट, ऐसे सेवन्थ के सामने, ऐसे एट्थ के सामने। अगर आपका स्कूल प्राइमरी है तो वहाँ वन टू यानी first second third fourth fifth लिखा मिलेगा आपको। इस प्रकार सेक्शन को भी MANAGEMENT कर सकते हैं आसानी से। यहाँ आपको लिस्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट, अगर आपको अपने ऐड के हुए बच्चे की लिस्ट देखनी है, कितने बच्चे हमने ऐड किए हैं, तो आप यहाँ क्लिक सकते हैं लिस्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट, यहाँ क्लिक कर सकते हैं आप। देखिए मैंने दो बच्चे भी ऐड किए हुए हैं, तो यहाँ दो का ही नाम देखो आ रहा है, ठीक है। सिक्स ए सेक्शन में मैंने प्रिया को फीमेल, दोनों लड़कियां हैं, इनकी डेट ऑफ बर्थ है, इनका नाम, पिता का नाम, मम्मी का नाम और ये आधार कार्ड के अंतिम चार अंक। तो आप जिसको भी देखना चाहें देख सकते हैं। यहाँ स्कूल डैशबोर्ड पर जाएंगे तो आप वहीं पहुँच जाएंगे जहाँ आपको बच्चों को ऐड करना होता है। देखो यहाँ, ठीक है, लिस्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट देखना चाहते हैं तो आपको वही बच्चे जो ऐड किए यहाँ दिखाई दे जाएंगे। स्कूल प्रोफाइल पे जाना है तो यहाँ आप SECTION MANAGEMENT पे जाकर कर सकते हैं SECTION MANAGEMENT भी, ठीक है। यहाँ ऐसे क्लिक कर देंगे। जब आपने स्कूल प्रोफाइल क्लिक किया है तो आप यहाँ आ जाएंगे और SECTION MANAGEMENT पे क्लिक कर देंगे और अपने सेक्शन जो आप ऐड कर लोगे। मैंने तो अपने ऐड कर लिए हैं, आप यहाँ क्लिक करते रहेंगे और यहाँ क्लिक करते रहेंगे, यानी यहाँ सेक्शन चुनते रहेंगे और यहाँ आपका MEDIUM चुनते रहेंगे, क्योंकि हमारे स्कूल में सभी में हिंदी MEDIUM है। और आप यहाँ ऐड पर क्लिक करते रहेंगे, आपके सभी सेक्शन ऐड हो जाएंगे। तो इस छोटी सी वीडियो में बताया मैंने आपको कि आप अपने स्कूल के UDISE PLUS में सेक्शन को ऐड कैसे करते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।